Welcome to BPSC Maker. आज है 9 मार्च 2021 और 9 मार्च 2021 से बिहार करंट अफेयर्स और साथ ही राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं सहित जितने भी करंट अफेयर्स बनेंगे वो सभी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। इस वीडियो में जितने भी प्रश्न हैं वो आपकी बीपीएससी, बिहार एसएससी, बिहार एसआई, ईएसआई और सीडीपीओ और साथ ही जितनी भी परीक्षाएं खास करके बिहार में आयोजित होती है सभी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है। इस श्रृंखला के जितने वीडियो चैनल पर अपलोड होते हैं वो सभी को देखिए। अगर आप घर बैठे रहकर इन सभी परीक्षाओं की तैयारी में लगे हैं जो खास करके बिहार में आयोजित होती है तो ये आपके लिए रामबाण सिद्ध हो सकता है। एक भी प्रश्न यहाँ से करंट अफेयर्स का बाहर नहीं जाएगा, सारे के सारे प्रश्न को मैं यहाँ पे कवर करता हूँ। तो आप लोग इसे रेगुलर देखिए और इसका pdf डाउनलोड करके जरूर प्रैक्टिस कीजिए। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि ये मार्च का महीना भी चल रहा है, तो जो जनवरी और फरवरी माह गुजरा दोनों मंथ का करंट अफेयर्स का मैगजीन ई बुक फॉर्मेट में अपलोड किया गया है, उसका लिंक आपको यहाँ पर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाला गया है, आप वहाँ पर जाकर इसे डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं यहाँ पर। जो पिछले वीडियो में मैंने आपसे प्रश्न पूछा था कि हाल ही में भारत और किस देश के बीच एक आभासी शिखर सम्मेलन हुआ है, भारत और किस देश के बीच अभी हाल ही में एक आभासी शिखर सम्मेलन का आयोजन हुआ, तो राइट आंसर होगा इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए यानी कि स्वीडन। भारत और स्वीडन के बीच अभी हाल ही में एक आभासी शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया था। अब बढ़ते हैं यहाँ पे पहले प्रश्न की ओर। यहाँ पे एक एक करके मैं सभी प्रश्न को देखूंगा और इनसे रिलेटेड जो भी महत्वपूर्ण फैक्ट होगा उन्हें भी आपको मैं यहाँ पे बताऊंगा, जो आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। चलिए पहला प्रश्न है कि बिहार सरकार के अनुसार राज्य के दो करोड़ बच्चों को कब तक एल्बेंडाजोल की दवा दी जाएगी? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा दस मार्च। ये लक्ष्य निर्धारित किया गया है दस मार्च का। आइए इसके बारे में डिटेल में जानते हैं कि बिहार सरकार ने राज्य के दो करोड़ बच्चों को कृमि नियंत्रण दवा एल्बेंडाजोल, ये ध्यान रखिएगा एल्बेंडाजोल की जो दवा होती है वो पेट में जो कीड़ा होता है उसे समाप्त करने के लिए दिया जाता है, यानी कि ये कृमि नियंत्रण दवा है जो कि राज्य सरकार के द्वारा ये एक विशेष अभियान के तहत दिए जाने का निर्णय लिया गया है, जिसका जो लक्ष्य रखा गया है ये दस मार्च रखा गया है। और आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के द्वारा एक से पाँच वर्ष तक के बच्चों एवं छः से उन्नीस वर्ष तक के स्कूल जाने वाले सभी बच्चों को घर घर जाकर इसकी दवाई दी जाएगी। यह भी हाल ही में बिहार सरकार के द्वारा फैसला लिया गया है। इसका राइट आंसर होगा दस मार्च। चलिए अभी बात आई है बिहार की, तो बिहार के अभी वर्तमान गवर्नर है फागू चौहान और चीफ मिनिस्टर यानी कि मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार। राजधानी पटना, राजकीय पशु पक्षी गौरैया, राजकीय पशु बैल और राजकीय वृक्ष जो है ये पीपल है और राजकीय फूल जो है ये गेंदा है। अब यहाँ पे आप इस इमेज में देख रहे हैं ये राजकीय चिन्ह है, बिहार का जो राजकीय चिन्ह है ये बोधि वृक्ष है, इन्हें भी आप ध्यान रखिएगा। ये सभी महत्वपूर्ण फैक्टर हैं, हालांकि ये काफ़ी ईजी है, लेकिन आप इसे ध्यान रखिएगा, ये आपको एग्जाम में कभी भी मतलब मिस्टेक से भी मतलब ये मिस्टेक नहीं होगा, ये ध्यान रखिएगा। चलिए इस बात हम बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न पे। हाल ही में बिहार राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के मंत्री रामसूरत राय ने अपने वेतन से कितने अधिकारियों को पुरस्कृत किए जाने का निर्णय लिया है? ये भी प्रश्न काफी अच्छा है। इसका जो राइट आंसर होगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी नौ लोगों को पुरस्कृत किए जाने का निर्णय लिया गया है। इसके बारे में आपको डिटेल बता दूं कि हाल ही में बिहार राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के मंत्री रामसूरत राय ने अपने वेतन से इस विभाग के नौ अधिकारियों को नौ मार्च को पुरस्कृत किए जाने का निर्णय लिया गया है। नौ अधिकारी को नौ मार्च को पुरस्कृत किए जाने का निर्णय लिया गया है, मतलब कि आज की आज का ही डेट है। और जिसमें कि तीन सीईओ और तीन अपर समाहर्ता यानी कि राजस्व अधिकारी और तीन अप समाहर्ता शामिल हैं। इन सभी को ग्यारह ग्यारह हजार की पुरस्कार राशि दी जाएगी, ये ध्यान रखिएगा।
बिहार राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के मंत्री रामसूरत राय के द्वारा यह भी हाल ही में निर्णय लिया गया। तो नौ लोगों को ये पुरस्कृत किया जाएगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे इस प्रश्न का करेक्ट आंसर है। यहाँ पे मैंने आपको बिहार के बारे में बता दिया है। अब यहाँ पे बढ़ते हैं तीसरे प्रश्न पे। दुनिया भर में प्रति वर्ष कितने प्रतिशत भोजन बर्बाद होता है? ये भी हाल ही में काफ़ी चर्चे में है, इसे ध्यान रखिएगा। हो सकता है आपके किसी भी एग्जाम में पूछ लिया जाए, चाहे आप बिहार या भारत में किसी भी एग्जाम की तैयारी में लगे हैं, ये प्रश्न आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दुनिया भर में प्रति प्रति वर्ष जो भोजन की बर्बादी होती है तकरीबन सत्रह प्रतिशत ये माना गया है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए सत्रह प्रतिशत। इसके बारे में जानते हैं कि हाल ही में आई संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूएन की एक रिपोर्ट के मुताबिक प्रत्येक वर्ष दुनिया में लगभग सत्रह प्रतिशत भोजन बर्बाद होता है। ये ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे इस प्रश्न का करेक्ट आंसर है। चलिए यहाँ पे बात आई है संयुक्त राष्ट्र संघ की, तो यहाँ से जो भी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं वो सभी मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो संयुक्त राष्ट्र संघ में भी जो सदस्य देश हैं ये एक सौ तिरानवे सदस्य देश हैं। इसका मुख्यालय है मैनहट्टन टापू न्यूयॉर्क में और इसके महासचिव है एंटोनियो गुटेरस। ये ध्यान रखिएगा, अगर इससे आपका उद्देश्य भी कभी कभार एग्जाम में पूछ लिया जाता है तो संयुक्त राष्ट्र संघ का जो उद्देश्य है यह है अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा बनाए रखना और राष्ट्रों के बीच मित्रतापूर्ण संबंधों को बढ़ावा देना। और ये प्रश्न और भी कई बार पूछा जाता है कि भारत संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि यूएनओ का सदस्य कब बना। ये ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ पैंतालीस में भारत इसका सदस्य बना था। ये सभी महत्वपूर्ण फैक्ट हैं संयुक्त राष्ट्र संघ से जो बार बार पूछे जाते हैं, इसे ध्यान रखिएगा। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है कि हाल ही में आठ मार्च को कौन सा अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया है? ये अभी सोशल मीडिया पे काफी ज्यादा ट्रेंडिंग में था। तो अभी हाल ही में आठ मार्च को कौन सा दिवस मनाया गया? तो ये महिला दिवस मनाया गया। ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। महिलाओं के सम्मान में हर साल आठ मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। आठ मार्च को दुनिया भर में महिलाओं के जीवन में सुधार लाने, उनमें जागरूकता बढ़ाने के लिए कई विषयों पर जोर दिए जाने को लेकर यह दिवस मनाया जाता है। ये डेट आप याद रखिएगा, आठ मार्च को प्रत्येक वर्ष महिला दिवस के रूप में मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। पांचवा प्रश्न है कि हाल ही में कौन सा देश अंतरिक्ष से अपनी सीमाओं की निगरानी करने के लिए जल्द ही सक्षम हो जाएगा? अति महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसका राइट आंसर होगा अपना भारत, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का करेक्ट आंसर है। भारत अपनी सीमाओं पर अंतरिक्ष से सटीक नजर बनाए रखने के लिए जल्द ही अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट यानी कि पृथ्वी का अवलोकन करने वाले उपग्रह सेट उपग्रह जिसका नाम है जी सेट वन को 28 मार्च 2021 को आंध्र प्रदेश के नेल्लोर जिले स्थित श्रीहरिकोटा अंतरिक्ष केंद्र से G S L V F ten rocket से प्रक्षेपित किया जाएगा। ये ध्यान रखिएगा, ये अंतरिक्ष में 28 मार्च 2021 को आंध्र प्रदेश के नेल्लोर जिले स्थित श्रीहरिकोटा अंतरिक्ष केंद्र से छोड़ा जाएगा। ये G S L V F ten rocket से प्रक्षेपित किया जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। तो भी अगर ऐसा सफल परीक्षण ये होता है तो भारत ऐसा राष्ट्र बन जाएगा जो मतलब कि मतलब कि सेना के लिए काफ़ी इजी हो जाएगा। तो इसमें क्या होगा कि जो भी सीमाएं हैं भारत का उस पर कड़ी नज़र रखा जाएगा, मतलब कि ये पृथ्वी का अवलोकन करता रहेगा, जो भारत की जो चौहद्दी है, भारत की जो सीमा रेखा है उसका अवलोकन इसके द्वारा किया जाएगा और पल पल की खबर यहाँ पर मिलती रहेगी। तो ये काफ़ी अच्छा हो जाएगा भारत के दृष्टिकोण से, ठीक है, इसको ध्यान रखिए। इसका जो राइट आंसर है ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। यहाँ से कई सारे प्रश्न बनते हैं, उसे ध्यान रखिएगा। ये कहाँ से प्रक्षेपित किया गया, किस रॉकेट से प्रक्षेपित किया गया, इसका क्या नाम है उपग्रह का, ये कब प्रक्षेपित किया गया, ये सभी चीज़ों का आप ध्यान रखिएगा। ये सभी प्रश्न यहाँ से बन सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर paid group के बारे में, जो हमारा सड़सठवीं बीपीएससी प्रारंभिक परीक्षा और BPSC CDPO के लिए चला जाता है। इस टेस्ट paid group के माध्यम से आप यहाँ पे test series, monthly current affairs आदि आप यहाँ पे एक्सेस कर सकते हैं और अपनी तैयारी को बेहतर तरीके से कर सकते हैं। अगर आप इसे ज्वाइन करना चाहते हैं तो इस whatsapp number पे हमें pre21 लिख के मैसेज कीजिए और इसके बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको इसी whatsapp number पे मिलेगा और चाहे आप तो मुझे यहाँ पे कॉल भी कर सकते हैं। ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। छठा नंबर प्रश्न है कि राज्य सरकार के निर्णय के अनुसार राज्य के कर्मियों और राजकीय लोक उपक्रम में काम करने वाले कर्मियों तथा श्रमिकों को स्वास्थ्य बीमा और सरल बीमा से लैस किया जाएगा। राज्य सरकार के निर्णय के अनुसार, यहाँ पे एक्चुअली में होता किस राज्य सरकार के निर्णय के अनुसार, ठीक है, किस राज्य सरकार के निर्णय के अनुसार राज्य के कर्मियों और राजकीय लोक उपक्रम में काम करने वाले कर्मियों तथा श्रमिकों के स्वास्थ्य बीमा और सरल बीमा से लैस किया जाएगा। कर्मिकों, श्रमिकों को स्वास्थ्य बीमा और सरल बीमा से लैस किया जाएगा। तो जो निर्णय लिया गया है ये लिया गया है बिहार सरकार के द्वारा। यहाँ पे ऑप्शन में बिहार नहीं था, बल्कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर ई हमारा राइट आंसर होगा। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ई, यानी कि बिहार सरकार। जब आप बीपीएससी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आपको पांच ऑप्शन के साथ प्रश्न पूछा जाता है एग्जाम में, तो पांचवें ऑप्शन को भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो अभी हाल ही में बिहार सरकार के निर्णय के अनुसार राज्य के कर्मियों और राजकीय लोक उपक्रम में काम करने वाले कर्मियों तथा श्रमिकों को स्वास्थ्य बीमा और सरल बीमा से लैस किया जाएगा। राज्य सरकार के द्वारा यह घोषणा विनियामक प्राधिकरण के आग्रह के बाद, बीमा विनियामक प्राधिकरण के आग्रह के बाद उठाया गया है। तो ये अभी हाल ही में बिहार सरकार के द्वारा ऐसा किया गया, तो ध्यान रखिएगा इसका राइट आंसर है यहाँ पे बिहार, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन में बिहार नहीं था इसलिए हमने यहाँ पे ऑप्शन नंबर ई को टिक किया। चलिए इस बात बढ़ते हैं सातवें नंबर प्रश्न पे। हाल ही में किस देश ने सार्वजनिक जगहों पर बुर्का पहनने पर रोक लगा दी है? तो ये अभी हाल ही में किस देश के द्वारा किया गया है? तो ये किया गया है स्विट्जरलैंड के द्वारा। ध्यान रखिएगा स्विट्जरलैंड, फ्रांस, बेल्जियम और ऑस्ट्रिया के बाद ऐसा करने वाला चौथा देश बना है। इन्होंने सार्वजनिक जगहों पर बुर्का पहनने से रोक लगा दिया, यानी कि प्रतिबंध लगा दिया है। तो सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर ए। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है कि हाल ही में केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने किस राज्य को पहले स्थान पर रखा है? किस राज्य को प्रदूषण के मामले में पहले स्थान पर रखा है? एक्चुअली में ये प्रश्न होना था। तो अभी हाल ही में जो किया गया है ये यहाँ पे उड़ीसा को पहले स्थान पर रखा गया। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने उड़ीसा को पहला और उत्तर प्रदेश को इस सूची में दूसरा स्थान पर रखा है गंदगी के मामले में, जबकि राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली इस बार इस सूची में तीसरे स्थान पर है। तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे इस प्रश्न का करेक्ट आंसर है। चलिए यहाँ पे बात आई है उड़ीसा की, तो इसके बारे में जान लेते हैं। उड़ीसा के राज्यपाल हैं गणेशी लाल, मुख्यमंत्री नवीन पटनायक, विधानमंडल जो यहाँ का है ये एक सदनीय है और विधानसभा सीट जो है एक सौ सैंतालीस सीटें यहाँ पे है, राज्यसभा के दस सीटें हैं, लोकसभा के बीस सीटें हैं। और यहाँ की राजकीय अगर मैं पुष्प की बात करूँ तो बुरान से यहाँ पे राष्ट्रीय पुष्प है, राजकीय पक्षी हिमालयन हिमालयी मोनाल और राजकीय पशु सांभर और राजकीय वृक्ष जो है ये बुरांश है। ये ध्यान रखिएगा, इनसे रिलेटेड यहाँ से आपसे प्रश्न एग्जाम में पूछा जा सकता है, ये ध्यान रखिएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने इंडियन प्रीमियर लीग यानी कि आईपीएल के किस सीजन की घोषणा की है? इंडियन प्रीमियर लीग यानी कि आईपीएल के किस सीजन की घोषणा किया गया अभी हाल ही में भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के द्वारा? तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चौदहवें सीजन का मतलब घोषणा किया गया। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने इंडियन प्रीमियर लीग यानी कि आईपीएल के चौदहवें सीजन की घोषणा की है। आईपीएल मुकाबले 9 अप्रैल से शुरू होकर के 30 मई तक खेले जाएंगे। फाइनल मुकाबला जो होगा ये अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में होगा। ये नामांकन अभी हाल ही में हुआ। अगर आप इसके बारे में डिटेल में लिखना चाहें तो कमेंट बॉक्स में जाके लिख सकते हैं नरेंद्र मोदी स्टेडियम के बारे में कि इसका, इससे पहले इस स्टेडियम का नाम क्या था, ये किस प्रकार बदला, क्यों ये चर्चे में था, क्यों ये ट्रेंडिंग में था, आप चाहें तो इसके बारे में आप यहाँ पे डिटेल में लिख सकते हैं। चलिए यहाँ पे बात आई है आईपीएल की, तो इसके बारे में डिटेल में जान लेते हैं आईपीएल आखिर है क्या। तो आईपीएल यानी कि इंडियन प्रीमियर लीग भारत में एक टी ट्वेंटी क्रिकेट लीग है जो आमतौर पर हर साल मार्च और मई के बीच आठ टीमों द्वारा भारत के आठ अलग अलग शहरों या राज्यों का प्रतिनिधित्व करती है। लीग की जो स्थापना हुई थी ये वर्ष 2008 में हुई थी और भारतीय भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के द्वारा यह स्थापना किया गया था 2008 में, ये ध्यान रखेगा। और वर्तमान चैंपियन जो है पिछले वर्ष का ये है मुंबई इंडियंस, जो कि पांचवीं बार खिताब जीते हैं, ये ध्यान रखिएगा। अब तक पांच बार आईपीएल की ट्रॉफी कोई भी टीम नहीं जीता है। ये मुंबई इंडियंस की इकलौता टीम है जो पांचवीं बार ये ट्रॉफी जीता है। और ये भी ध्यान रखिएगा आईपीएल में आठ टीमें भाग लेती हैं, तो ये सभी चीज़ों को आपको ध्यान रखना है आईपीएल से संबंधित। अब बढ़ते हैं यहाँ पर दसवें प्रश्न की ओर। हमारा अगला हमारा अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारत का पहला ट्रांसजेंडर कम्युनिटी डेस्क किस राज्य में खोला गया है? तो हाल ही में भारत का पहला ट्रांसजेंडर कम्युनिटी डेस्क जो खोला गया है ये तेलंगाना में खोला गया है। ध्यान रखिएगा, हाल ही में भारत का पहला ट्रांसजेंडर कम्युनिटी डेस्क तेलंगाना में खोला गया है। और वर्ष 2014 में सुप्रीम कोर्ट ने ट्रांसजेंडर समुदाय को पुरुष और महिला के साथ तीसरे लिंग के रूप में मान्यता दिया था और उन्हें भारतीय संविधान के निहित मौलिक अधिकारों पर समान अधिकार दिया गया था। ये सभी चीज ध्यान रखिएगा, 2014 में सुप्रीम कोर्ट ने इस पर फैसला सुनाया था, तीसरे जेंडर के रूप में इन्हें मान्यता दिया गया था। तो अभी हाल ही में भारत का पहला ट्रांसजेंडर कम्युनिटी डेस्क तेलंगाना में खोला गया है। अब यहाँ पे बात आई है तेलंगाना की, तो इससे संबंधित जो प्रश्न बन सकते हैं आपके एग्जाम के लिए उसे देख लेते हैं। तेलंगाना के जो राज्यपाल है यह है तमिलसाई सौंदरराजन, मुख्यमंत्री हैं के चंद्रशेखर राव। विधानमंडल जो यहाँ का है ये द्विसदनीय है। विधान परिषद की जो सीटें हैं ये छियालीस है, विधानसभा की एक सौ उन्नीस सीटें हैं और राज्यसभा की सात सीटें तथा लोकसभा की सत्रह सीटें हैं। ये ध्यान रखिएगा, तेलंगाना से ये सभी चीजें आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। अब यहाँ पर आज के इस प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। आज का जो प्रश्न है कि बिहार के मधेपुरा जिला में बिहार राज्य सीनियर महिला हैंडबॉल चैंपियनशिप के कौन से संस्करण का आयोजन किया गया है? इस प्रश्न का आंसर आपको इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। अगर आपने कल वाले वीडियो को ध्यानपूर्वक देखा होगा तो आपको इसका आंसर आपको पता होगा। तो आप क्या करना है आपको कि कमेंट बॉक्स में जाइए, इसका आंसर कमेंट करके वहाँ बताइए मुझे इसका आंसर क्या होगा। चलिए यहाँ पर मैं आपको बता दूं इस टेस्ट सीरीज के बारे में डिटेल में इन्फॉर्मेशन। तो यहाँ पर अगर आप इसे भाग लेना चाहते हैं इस paid group में, जो कि सड़सठवीं बीपीएससी प्रारंभिक परीक्षा और BPSC CDPO के लिए है, तो एक्चुअली में ये टेस्ट सीरीज का paid group है। तो यहाँ पर आपको test series, monthly current affairs और ये सभी चीज़ें जो मतलब कि आपके प्री एग्जाम के लिए, दोनों एग्जाम में आपके लिए हेल्पफुल होंगे, वो सभी चीज़ें आपको मटेरियल यहाँ पे प्रोवाइड की जाएगी। डिटेल इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे इस whatsapp number यहाँ जो लिखा गया है, इस whatsapp number पर हमें पूछ सकते हैं, pre21 लिख के आप चाहें तो यहाँ पे कॉल भी कर सकते हैं। और साथ ही आपको बता दूँ इसका जो फी है ये थ्री नाइन्टी नाइन है। यहाँ पर थ्री नाइन्टी नाइन में आपको बहुत सारे स्टडी मटेरियल प्रोवाइड कराए जाएंगे। करंट अफेयर्स की पूरी जिम्मेवारी हमारी होगी, सारे के सारे मैगजीन आपको दिया जाएगा ताकि आप एग्जाम में बेहतर कर पाएँ। आपको करंट अफेयर्स कहीं से पढ़ने की जरूरत नहीं है और जो भी प्रश्न आपको यहाँ मिलेंगे, चाहे वो करंट अफेयर्स हो चाहे वो आपको प्रैक्टिस सेट का प्रश्न हो, सभी का आपको समग्र रूप से विश्लेषण देखने को मिलेगा pdf में। एक demo pdf के तौर पर मैंने पहले pdf का लिंक यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहाँ पर जाके इसे डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पे इस whatsapp number पर मैसेज करके भी सैंपल pdf मंगवा सकते हैं।
ठीक है, तो इस बात को ध्यान रखिएगा, ये जो ग्रुप है ये एक साल के लिए है। ये तीन सौ निन्यानवे रुपये जब आप पेमेंट करेंगे तो ये आप तीन, ए, मतलब कि एक वर्ष के लिए यानी कि इकतीस दिसंबर 2021 तक के लिए आपका मेंबरशिप होगा। यहाँ पर जो भी pdf आएंगे वो आपको मिलेंगे, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, अगर आप ज्वाइन करने के इच्छुक हैं तो हमारे इस whatsapp number पर मैसेज जरूर कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।